हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। इस वीडियो में हम SIMPLIFICATION के क्वेश्चन सोल्व करने की कोशिश करेंगे। इस तरह के पैटर्न आपने अपने एग्जाम्स में देखे ही होंगे, बहुत बार पूछे जाते हैं, ssc एग्जाम्स में बार बार आते हैं, ठीक है, और कई बार इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं। अब जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, हम हमारे साथ प्रॉब्लम सबसे बड़ी क्या होती है, एक तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और साथ के साथ जब कॉम्प्लेक्स चीज़ें चलती रहती हैं इस तरह की, तो गलती होने के चांसेस भी बहुत रहते हैं। बेसिक से ट्राई करके देखो आपको ये क्वेश्चन कितना टाइम लगा रहे हो। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा कि आप इस तरह के क्वेश्चन में एक तो कभी गलती नहीं करोगे, हमेशा सही आंसर आएगा और बहुत कम टाइम के अंदर आएगा। इस पूरे क्वेश्चन को आप 30 सेकंड से कम में सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और बहुत सारे क्वेश्चन इसी टाइप के ऐसे भी होते हैं जिसे हम 10 से 15 सेकंड में भी सोल्व कर लेते हैं। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है, ठीक है, जिससे कि आप एग्जाम में कोई भी गलती ना करो। कुछ ना कुछ अच्छा आज सीख के जाओगे आप इस वीडियो में, ठीक। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले Unacademy पे एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है 14 सितंबर से, ठीक है, आज से ही। SSC CGL and SSC C H, SSC CHSL 2020 के लिए है, तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हो। ये सारे टीचर्स हैं जो इस बैच में सारी चीज़ें कराएंगे। एनरोल करने के लिए आपको क्या करना है, ssc एनरोल करने के लिए आपको Unacademy एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ेगी, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा, ssc exams category select करने के बाद उसके बाद आपको प्लान्स दिए जाएंगे। इनमें से आपको कोई भी 6 महीने वाला, 12 महीने वाला, 24 महीने वाला प्लान सेलेक्ट करके आप RB10 code लगाओगे, मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा आपके बाद। उसके बाद आप सारी क्लासेस देख सकते हो, live classes, recorded classes, PDFs, mock test, सब कुछ आप एक ही प्लान के अंदर दे पाओगे, ठीक है। मैं प्रेफर करूंगा कि 12 महीने वाला या 24 महीने वाला प्लान लेना अगर आप अगले साल की तैयारी कर रहे हो, cgl 2020 या CHSL 2020 की तैयारी कर रहे हो। बाकी जैसे यूट्यूब पे फ्री क्लासेस होती है, Unacademy पे फ्री क्लासेस होती है। कल हमारी फ्री क्लास है 15 सितंबर को, परसेंटेज का लाइव टेस्ट है cgl और CHSL एस्पिरेंट्स के लिए, तो आप इसे जरूर दें। 2 बजे लाइव टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आएगा, उसका सोल्यूशन आपको करना होगा पोल की फॉर्म में, फिर मैं आंसर बताऊंगा, ठीक है। इस तरीके से चलेंगे तो काफ़ी इंटरेक्टिव सेशन होता है, वो आप देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक है, वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हो। ऐसे ही उसके बाद अगली क्लास हमारी छब्बीस सोलह सितंबर को भी है, जिसमें CHSL 2019 के लिए लाइव टेस्ट लिया जाएगा। टाइम वही 2 बजे होगा दिन में। बहुत सारी फ्री क्लासेस मेरी Unacademy पर आ रखी हैं, वो सारी फ्री क्लासेस आप देख सकते हो, उनका फ़ायदा उठा सकते हो। cgl mains की तैयारी कर रहे हो या ssc cgl 2019 प्री की तैयारी कर रहे हो, इन सेशन से बहुत फ़ायदा मिलेगा। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करा रखे हैं टीसीएस पैटर्न के हिसाब से, वो देखो आप, ठीक है। तो इसके लिए आपको मुझे Unacademy पे फॉलो करना पड़ेगा और वो सारी वीडियो आपको स्पेशल क्लासेस के अंदर मिल जाएंगी, वहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक। कोड याद रखना RB10 अगर आप Unacademy plus ज्वाइन करते हो, जिससे कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। जैसे हमारे पास ये वाला क्वेश्चन है, अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है तो आप कैसे करोगे? सिंपल क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन है, आप कहोगे सर मैं डायरेक्टली कर लूँगा, इसमें करना ही क्या है। पहले मैं इसे सोल्व कर लूँगा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, रेसिप्रोकल करूँगा, फिर इस वाले पार्ट से सोल्व कर लूँगा, फिर इस वाले पार्ट से। जनरल तरीका क्या होता है, अगर हमने कहीं से पहले नहीं सीख रखा तो दिमाग में क्या आता है कि मैंने one plus two by three करना है, तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, ये मेरे पास फाइव बाई थ्री आ जाएगा, one plus two by three.
ये सोल्व करा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, फाइव बाई थ्री का कहीं ना कहीं रेसिप्रोकल करूँगा, तो मेरे पास क्या बचेगा, वन माइनस, और यहाँ पे नीचे फाइव बाई थ्री आएगा तो नीचे फाइव रख दूंगा, फिर थ्री रख दूंगा, इसे सोल्व करने की कोशिश करूँगा। इसे सोल्व करा तो फाइव माइनस थ्री मेरे पास टू बाई फाइव बचेगा, राइट। उसके बाद फिर मैं ये वाले पार्ट पे जाऊँगा। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा one minus one plus one upon two, two by five है तो टू को नीचे ले जाऊँगा, फाइव को ऊपर कर दूंगा, और मैं इसे सोल्व करूँगा तो two plus five seven by two. Generally हम ऐसे ही करते हैं और इतने ज़्यादा स्पेस भी ले लेते हैं, गलती भी कर देते हैं इसमें, ठीक है। कई बार रेसिप्रोकल करना भूल गए, गलती हो गई, ठीक है, और इतना टाइम भी लगा दिया इस क्वेश्चन में। अगर मैं कहूँ आप इस क्वेश्चन को हार्डली छः से सात सेकंड में कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। क्वेश्चन देखने के बाद दस सेकंड मैक्सिमम मान लो। बाकी इस क्वेश्चन को बेसिक तरीके से मैं बता रहा हूँ, जो आप तरीका जैसे मैंने अभी ये करके बताया, जनरली मैक्सिमम लोग ऐसे ही कर रहे होंगे। इस तरीके को भी हम एक अरेंज्ड वे में कर सकते हैं जिससे कि एग्जाम में गलती ना हो और स्टेप्स हमारे थोड़े बच जाएँ। तो पहले मैं वो तरीका बताऊंगा बेसिक वाला, उसके बाद मैं आपको और तरीके बताऊंगा जिससे इस तरह के क्वेश्चन को बहुत से बहुत कम टाइम में हम कर सकते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। एक चीज़ बताओ मुझे यहाँ पे, क्या मैं पहले ये वाला ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा हूँ? तो मैंने लिखा one plus two by three, उसके बाद कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करूँगा, वन माइनस ये वन है तो वन इंटू समथिंग, और फिर मेरे पास इस वाले ऑपरेशन पे जाऊंगा तो मेरे पास one plus one into something होगा, डिनोमिनेटर में कुछ है। तो मैंने कहा अगर मैंने ये ऑपरेशन परफॉर्म करा तो ये three plus two five by three बन जाएगा मेरे पास। अच्छा ये फाइव बाई थ्री यहाँ पे आएगा तो ऊपर जाके क्या बनेगा, क्या ये थ्री बाई फाइव बनेगा यहाँ पे? तो क्या मैं यहाँ पे one minus one into three by five लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। इसे सोल्व करूंगा तो फाइव माइनस थ्री मेरे पास कितना आएगा, ये मेरे पास आएगा टू बाई फाइव। अब यहाँ पे जाएगा तो फिर रिवर्स हो जाएगा, क्या ये मेरे पास फाइव बाई टू बचेगा और ये one plus five by two कितना दे देगा, सेवन बाई टू। क्या हम इस तरह से करेंगे तो क्या गलती करेंगे कभी इस क्वेश्चन में? नहीं करेंगे, बिल्कुल बेसिक तरीका। मैंने बस क्या करा, इसे एक लाइन में लिख दिया। अभी ये फैला हुआ है ना, इस फैला हुआ पार्ट को खत्म कर दिया और एक लाइन के अंदर अपने सारे के सारे पार्ट्स में लिखता चला गया। क्या इतना पार्ट क्लियर है? ये बिल्कुल बेसिक तरीका हुआ इसे सोल्व करने का। एग्जाम में हम इसे फास्ट तरीके देखेंगे, लेकिन गलती ना करें तो हम ऐसे कर सकते हैं। चलें आगे। अच्छा यहाँ पे भी अगर आप स्टेप्स लिख ही रहे हो तो आप स्टेप्स कैसे करोगे? मैंने देखा one plus two by three क्या मुझे लिखने की जरूरत है? नहीं लिखने की जरूरत है, मैं डायरेक्टली कहूँगा ये फाइव बाई थ्री होगा। तो बस ये वाला स्टेप छोड़ दो, बाकी स्टेप लिख दो। मैंने लिखा वन प्लस, अगर वन है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं। मैंने लिखा फिर वन माइनस आएगा, यहाँ पे one plus two by three करा तो मुझे पता है क्या निकल के आएगा, ये फाइव बाई थ्री आएगा। यहाँ पे लिखूंगा रेसिप्रोकल करके थ्री बाई फाइव। अच्छा one minus three by five कितना होगा, five minus three two by five, मुझे पता है टू बाई फाइव आएगा तो यहाँ पे क्या लिखूंगा फाइव बाई टू, और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास सेवन बाई टू। क्या स्टेप कम हो गए काफ़ी ज़्यादा? क्या मैंने दो लाइन के अंदर इसका आंसर निकाल दिया? बहुत कम टाइम में यहाँ पे भी कर सकते हैं। ये भी अगेन क्या है, बेसिक है, कभी कोई एडवांस तरीका नहीं बताया मैंने और छोटा तरीका नहीं बताया सोल्व करने का, लेकिन ये तरीका याद होना चाहिए क्योंकि कई बार जो हम एक्स्ट्रा चीज़ें सीखते हैं वो दिमाग से निकल भी जाती है एग्जाम टाइम में, हम बेसिक्स पे ही जाते हैं, तो बेसिक पे भी जाओगे तो ऐसे जाओगे, ठीक है, इसमें गलती नहीं करनी।
लेकिन अगर हमारे पास ऐसा हो जाए, अभी हमने देखा था यहाँ पे कितने साइन थे प्लस के, एक दो तीन, तीन ऑपरेशन मैंने परफॉर्म करे थे। अब यहाँ पे आ गए पांच ऑपरेशन, एक दो तीन चार पाँच। क्या हम कर सकते हैं? टाइम लगेगा अब इसमें, चीज़ें बदल रही हैं, यहाँ पे थोड़ा मुश्किल बन गई चीज़ें, साइन कभी प्लस का है कभी माइनस का है, फिर कॉम्प्लेक्स बन गया। इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करेंगे? जो बेसिक तरीका बताया वैसे तो आप सोल्व कर ही सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है बेसिक तरीके से सोल्व करने के लिए, लेकिन मैं आपको छोटे तरीके भी बताऊंगा कि इस तरह की क्वेश्चन को भी कम से कम टाइम में, इस तरह के एक्सप्रेशन को भी कम से कम टाइम में कैसे सोल्व किया जा सकता है। ठीक, तो शुरू करें क्लास आज की। क्या इस तरह के क्वेश्चंस आपने प्रीवियस ईयर में देखे हुए हैं? इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं नहीं आते? आते हैं। क्या बिल्कुल सिंपल है, one plus one divided by one plus one divided by one plus, कैसे चल रहा है, एक ही पर्टिकुलर सीक्वेंस फॉलो हो रहा है, कैसे सोल्व करेंगे? अच्छा, क्या मैं कह सकता हूँ ये वन बाई थ्री है मेरे पास, अब मुझे सुनते जाना बस। मैंने लिखा वन कोमा थ्री, चलते जाएं आगे। ये मेरा क्या है, थ्री डिनोमिनेटर है, ये मेरे पास क्या है, न्यूमरेटर है। अच्छा, यहाँ पे ऑपरेशन कितने परफॉर्म करने पड़ेंगे, एक दो तीन पाँच, प्लस के साइन है, पांच ऑपरेशन परफॉर्म करने पड़ेंगे। तो मैंने कहा पांच ब्लैंक बना लो, एक दो तीन चार पाँच, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। अच्छा, यहाँ पे साइन क्या है, सारे के सारे प्लस के साइन है, तो यहाँ पे इसके ऊपर लिख रहा हूँ मैं plus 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 plus. Clear है ये वाला पार्ट? आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं? अगर मैं one plus one by three को सोल्व करता हूँ, इसका मतलब क्या होगा, मैं three into one plus one divided by three करता हूँ, क्या यही होता है इसका मतलब? क्लियर। तो मुझे पता है ये वाले जो थ्री, ये वन है ना, इसे मुझे इस थ्री में मल्टीप्लाई करना है, तो मैं इसके आगे यहाँ पे ये थ्री लिखा है ना, इसके आगे यहाँ पे लिखूंगा वन, फिर आगे बढ़ेंगे तो उसके बाद अगला वन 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 है, तो यहाँ पे वन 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 वन, क्या यहाँ तक आएगा मेरे पास? क्लियर, ये वाला पार्ट भी कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आगे सोल्व करते हैं। अब मुझे सोल्व करने के बाद मैंने देखा यहाँ पे ऑपरेशन प्लस का है, अगर मैं यहाँ पे one plus one by three कर रहा हूँ तो मेरे पास क्या आ रहा है, फोर बाई थ्री निकल के आ रहा है या नहीं आ रहा? बिल्कुल आ रहा है सर। आपको कोई three plus one by three, ये फोर बाई थ्री हो गया। ठीक, अब मुझे क्या चाहिए, फोर बाई थ्री चाहिए। सोल्व करेंगे तो मैं कैसे करूँगा इसे, मैंने कहा थ्री इंटू वन कर देता हूँ मैं, थ्री इंटू वन कर दिया तो मेरे पास आया थ्री, और यहाँ पे प्लस का साइन है तो मैंने यहाँ पे यही वाला प्लस का साइन यही वाला यहाँ पे आ रहा है मेरे पास, तो मैंने कहा थ्री प्लस वन कर देता हूँ, ये मेरे पास कितना हो जाएगा, फोर। क्लियर। तो मैंने लिखा यहाँ पे फोर। क्या सोल्व करने के बाद मेरे पास फोर बाई थ्री आया था? मैंने कहा एक ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद ये मुझे न्यूमरेटर दे देगा, ये मेरा डिनोमिनेटर हो जाएगा, आंसर आ जाएगा फोर बाई थ्री। क्लियर। अगर एक ही ऑपरेशन परफॉर्म करना होता, लेकिन यहाँ पे तो पांच ऑपरेशन है, तो इसी सीक्वेंस को हम आगे बढ़ते हुए चलेंगे। ध्यान दो, अब मैंने कहा यहाँ पे मेरे पास ये आया था, अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अगेन मैं फोर इंटू वन करूँगा और उसके बाद क्या करूँगा, प्लस का साइन है तो प्लस थ्री करूँगा, तो four into one plus three, चार प्लस तीन सात हो जाएगा।
ठीक, तो मैंने कहा यहाँ पे आ जाएगा सात। अब मुझे बार बार ऐसा करने की जरूरत तो है नहीं, मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ। मुझे पता है इंटू वन करके सेम ही वैल्यू बनेगी और यहाँ पे प्लस का साइन है तो अगेन प्लस हो जाएगा। तो क्या ये सात प्लस चार ग्यारह हो जाएगा, फिर ये ग्यारह प्लस सात अट्ठारह हो जाएगा और ये अट्ठारह प्लस ग्यारह क्या ये मेरे पास उनतीस आ जाएगा। क्या मैं कह सकता हूँ जो ये वाला पार्ट होगा ये मेरा न्यूमरेटर होगा और ये वाला पार्ट मेरा डिनोमिनेटर होगा, मेरा आंसर आ जाएगा twenty nine by eighteen. Question खत्म। अभी समझा रहा था, एक एक चीज़ बताई, एक एक स्टेप लिखा, इसलिए मेहनत लगी। अगला क्वेश्चन को बहुत कम टाइम में करेंगे हम सोल्व, ठीक है। पहला क्वेश्चन का आंसर आ गया हमारा twenty nine by eighteen, option number B correct हो गया। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन है हमारे पास, क्या बिल्कुल सेम टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पे टू बाई थ्री से शुरुआत हो रही है, मैंने लिखा दो और तीन। कितने ऑपरेटर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार ऑपरेशन परफॉर्म होगा, पाँच, बहुत अच्छे। अगर हम बात करें यहाँ पे सारे के सारे वन हैं, तो यहाँ पे सारे में वन से multiply one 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 one, याद रखना कि ये थ्री के नीचे लिखते हैं। पहला जो यहाँ पे डिनोमिनेटर है ना, जो पहला ये मल्टीप्लीकेशन है, ये इसके नीचे लिखेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो जो लास्ट वाली वैल्यू है उससे एक पहले ही खत्म हो जाएगा। ये लास्ट वाली वैल्यू मुझे फाइनल आंसर का न्यूमरेटर देगा, ये वाली वैल्यू मुझे फाइनल आंसर का डिनोमिनेटर देगा। सीक्वेंस मेरा वन प्लस से स्टार्ट हो रहा है, ये भी ध्यान रखना, पहली वैल्यू यहाँ से स्टार्ट हो रही है, ठीक। अच्छा, अगर मैं सोल्व करूँगा सारे साइन प्लस के हैं तो यहाँ पे plus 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 plus, सारे प्लस के हैं तो अब लिखने की जरूरत नहीं है, मुझे दिमाग में याद है कि मुझे प्लस करना पड़ेगा। अच्छा, सोल्व करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे सोल्व करेंगे यहाँ पे तो मेरे पास यहाँ पे पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ। क्या है मेरे पास थ्री प्लस टू देगा यहाँ पे, क्योंकि प्लस का साइन है, थ्री प्लस टू फाइव हो गया, फिर प्लस का साइन है तो फाइव प्लस थ्री एट हो गया, फिर प्लस का साइन है तो एट प्लस फाइव मेरे पास थर्टीन हो गया, फिर प्लस का साइन है थर्टीन प्लस एट कितना हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी वन हो जाएगा। और अगर मैं बात करूँ फिर प्लस का साइन है ट्वेंटी वन प्लस थर्टीन कितना हो जाएगा थर्टी फोर हो जाएगा। क्या ये मेरा न्यूमरेटर हो जाएगा फाइनल आंसर का denominator thirty four by twenty one मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। खत्म क्वेश्चन। कितना भी बड़ा हो, कितने भी स्टेप्स हो, इसमें चार स्टेप और डाल देते तब भी मुझे हार्डली पाँच से छः सेकंड और बढ़ती क्वेश्चन को सोल्व करने में, बाकी कुछ नहीं लगता। Clear? Option number D correct. Let's move to our next question. अब यहाँ पे क्या करा, देखो सेम क्वेश्चन है मेरे पास, लेकिन स्टार्ट कहाँ से करा, one divided by one plus one divided by one plus one divided by, इस तरह से चल रहा है। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, या तो आप ये वाला पार्ट खाली सोल्व करो, क्योंकि मैंने कहा था वन प्लस से स्टार्ट होना चाहिए, वन प्लस या वन माइनस से, तो या तो ये वाला पार्ट स्टार्ट कर दो, फाइनल जो आंसर आएगा उसका रेसिप्रोकल कर देना, या तो ये कर सकते हैं हम। वरना मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे वन प्लस कर सकता हूँ, यहाँ पे वन माइनस कर सकता हूँ। क्या वही सेम सीक्वेंस बन गया मेरे पास? क्या ये वाला क्वेश्चन और पिछले वाला क्वेश्चन मेरा बिल्कुल सेम बन गया? यहाँ पे मैंने टू बाई थ्री से शुरुआत करी, कितने ब्लैंक बनाए, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच ब्लैंक बनाए। वरना इससे बढ़िया है कि वन प्लस वन माइनस करने की जगह मैंने इसे वन प्लस वन माइनस को हटा रहा हूँ मैं।
मैंने कहा यहाँ पे मेरे पास इतने वाले पार्ट को सोल्व कर लेता हूँ, जो मेरा आंसर आएगा उसका रेसिप्रोकल करके लिख दूंगा वन डिवाइडेड में, ठीक है, तो भी कर सकते हैं, दोनों तरीके आपके पास पॉसिबल है। तो मैंने कहा यहाँ पे आप कितने ऑपरेटर हैं, एक दो तीन और चार ऑपरेटर हैं, तो मैंने कहा एक दो तीन चार बना लिए, सारे के सारे प्लस है तो कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, सारे वन वन है तो वन लिखोगे नहीं लिखोगे एक ही बात है। मैंने कहा दो और तीन कितना हो जाएगा पाँच, पाँच और तीन कितना आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह पाँच तेरह और आठ इक्कीस। आंसर क्या बचेगा मेरे पास, इक्कीस बाई तेरह बचेगा। इक्कीस बाई तेरह किसका आंसर आया, यहाँ से लेके यहाँ तक के पार्ट का आया। वन डिवाइडेड बाई मेरा फाइनल आंसर क्या होगा, इक्कीस बाई तेरह, और इसे सोल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा तेरह बाई इक्कीस, ठीक है। ध्यान देना है क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम। चलें आगे। अब जैसे हमने क्वेश्चन सोल्व करा था, अभी यहाँ पे सारे में वन वन थे, यहाँ पे चेंज हो गया one two three two one हो गया, ऑपरेटर सारे प्लस के ही हैं। बिल्कुल सेम तरीके से सोल्व करेंगे। मैंने लिखा यहाँ पे टू थ्री, कितने ऑपरेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हैं, पाँच ब्लैक बना लिया, सारे प्लस हैं तो ऊपर लिखो या नहीं लिखो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लिख देता हूँ, ठीक। अच्छा यहाँ पे पहले किससे मल्टीप्लाई, थ्री वन से मल्टीप्लाई होगा तो वन, यहाँ पे फिर टू है, फिर थ्री है मेरे पास, फिर टू है, फिर वन है, ऐसे ही है। सोल्व करने के लिए क्या करूँगा, पहले थ्री इंटू वन करूँगा, थ्री इंटू वन, और उसमें यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस आ गया मेरे पास, और प्लस टू करूँगा तो ये थ्री प्लस टू मेरे पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं फाइव, ठीक। अच्छा यहाँ पे अगली बार है तो यहाँ पे इंटू टू होगा, तो फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा मेरे पास टेन, और उसमें फिर प्लस का साइन है तो प्लस थ्री, तो क्या ये मेरे पास थर्टीन दे देगा, बिल्कुल दे देगा, यहाँ पर आ जाएगा थर्टीन। क्या ऐसे चलते रहेंगे? अब मैं लिखूंगा नहीं, अब मैं डायरेक्ट करूंगा। प्लस का साइन है सब जगह, प्लस का साइन है तो ज़्यादा लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं। हमने कहा थर्टीन थ्री जा thirty nine, thirty nine plus five forty four, forty four into two eighty eight, eighty eight plus thirteen one zero one, one zero one into one one zero one plus forty four one forty five. Answer क्या आ जाएगा, ये मेरा न्यूमरेटर होगा, ये मेरा डिनोमिनेटर होगा, और मेरा आंसर हो जाएगा one forty five by one zero one. ये मेरा इस क्वेश्चन का final answer, option number A correct. Question खत्म। चलें आगे। अभी सारे प्लस थे, अब सारे के सारे माइनस के हो गए। कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना, सेम चलो। टू कोमा थ्री लिखा, कितने साइन है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बना दिए मैंने ब्लैंक। जितने ऑपरेटर होते हैं उतने सारे माइनस के हैं तो माइनस लिख लो, नहीं भी लिखोगे तो फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे याद रहेगा कि माइनस करना है। मैंने कहा यहाँ पे सारे वन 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 है, लिखना चाहो लिखो, नहीं लिखना चाहते मत लिखो, एक ही बात है। अच्छा पहला ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा तो मैं क्या होगा, थ्री इंटू वन, और यहाँ पे माइनस का साइन है तो माइनस, और यहाँ पे टू, ये कितना आ जाएगा थ्री माइनस टू, क्या मेरे पास वन आ जाएगा, ये आ गया वन। क्या यही चीज़ परफॉर्म करते रहेंगे हम, one into one minus three करूंगा मैं अब, तो क्या ये माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू और यहाँ पे माइनस वन करूंगा तो क्या ये माइनस थ्री आ जाएगा मेरे पास, minus two into one minus one करा मैंने तो एक माइनस थ्री बनेगा। अब ये माइनस थ्री माइनस टू है तो minus three minus minus two करूँगा तो ये कितना आ जाएगा माइनस थ्री प्लस टू और ये दे देगा माइनस वन। अब ये माइनस वन माइनस थ्री है तो ये क्या दे देगा, प्लस टू दे देगा, माइनस थ्री माइनस इंटू में minus one, sorry minus one in minus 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 three, तो ये क्या दे देगा minus one plus three that is two.
यहाँ पे गलती मैक्सिमम लोग क्या कर देते हैं, ये टू देखा, ऑप्शन में देखा टू भी है, ये करेक्ट कर दिया, लेकिन ये गलत हो जाएगा क्योंकि हमें पता है ये हमारा न्यूमरेटर है, ये हमारा डिनोमिनेटर है। आंसर क्या आएगा, न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर, ये आएगा टू बाय माइनस वन और आंसर हो जाएगा माइनस टू। क्लियर, गलती नहीं करनी यहाँ पे, ठीक है, हो जाती है कई बार गलती, इस गलती को बचाना है। चलें आगे। अब यहाँ पे साइन एक बार plus minus plus minus plus, इस तरीके से साइन चल रहा है, करो ट्राई वाला क्वेश्चन। करेंगे कैसे, देखो तरीका वही है, दो तीन, कितने ऑपरेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ब्लैंक, ठीक। यहाँ पे क्या सारा वन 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 है, नीचे लिखना चाहो लिखो, नहीं लिखना चाहते तो छोड़ दिया मैंने। यहाँ पे कहा plus minus plus minus plus, अब लिखना जरूरी है plus minus plus minus plus. Solve करेंगे, यहाँ पे प्लस का साइन है तो तीन प्लस दो पाँच, यहाँ पे माइनस का साइन है पाँच माइनस तीन दो, यहाँ पे प्लस का साइन है तो दो प्लस पाँच सात, यहाँ पे माइनस का साइन है सात माइनस दो कितना पाँच, यहाँ पे प्लस का साइन है सात प्लस पाँच बारह। क्वेश्चन क्या हो जाएगा, ये मेरा न्यूमरेटर, ये मेरा डिनोमिनेटर, आंसर आ जाएगा बारह बाय पाँच, क्वेश्चन खत्म। चलें आगे। अब यहाँ पे फिर प्लस और माइनस को आगे पीछे कर दिया, सेम टाइप का क्वेश्चन है, दो और तीन से शुरुआत हो रही है और ये चल रहा है मेरे पास कितने ऑपरेटर, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे सारा वन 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 है तो लिखने की जरूरत नहीं है। साइन याद रखो, प्लस है फिर माइनस है फिर प्लस है फिर प्लस है फिर यहाँ पे माइनस है, ठीक। तो मैंने कहा प्लस है तो तीन और दो पाँच, माइनस है तो पाँच माइनस तीन दो, प्लस है तो क्या दो जमा पाँच सात हो जाएगा, फिर प्लस है तो सात और दो नौ हो जाएगा, फिर माइनस है तो नौ माइनस सात दो हो जाएगा, ठीक। तो दो बाय नौ मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। चलें आगे, हो रहे हैं दस दस सेकंड में, उससे भी कम में हो रहे हैं, ठीक। ये वाला करा है ना हमने अभी, वन माइनस प्लस प्लस, ठीक है, सेम क्वेश्चन है, करो ये वाला क्वेश्चन ट्राई। अब ये स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन दिखाया था ये वाला क्वेश्चन आ गया। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे वैल्यूज भी चेंज हो गई, टू है, वन है, थ्री है, वन है, यहाँ पे प्लस माइनस का साइन भी आ गया। तो यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन बरतना पड़ेगा क्वेश्चन सोल्व करते टाइम, वरना बेसिक से भी कर सकते हो। शुरुआत कैसे करेंगे, क्या दो बाई तीन से शुरुआत करूँगा। कितने ऑपरेशन है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ब्लैंक बना लिए, साइन लिख दिए ऊपर, plus minus plus plus minus plus minus plus plus minus, ठीक। अच्छा, अगर हम बात करें यहाँ पे पहले वन है तो तीन वन से मल्टीप्लाई, फिर थ्री है मेरे पास, फिर वन है मेरे पास, फिर टू है मेरे पास, फिर वन है। यहाँ पे प्लस का साइन है तो three into one plus two करूँगा, ये कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। यहाँ पे लिखा मैंने फाइव।
क्या यही होगा? बिल्कुल। अच्छा यहाँ पे थ्री है मेरे पास, फाइव इंटू थ्री, और यहाँ पे क्या है, माइनस का साइन है, तो ये क्या होगा, five into three minus three. Answer क्या आ जाएगा, twelve minus fifteen minus three twelve आ जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा ट्वेल्व। अब यहाँ पे फिर प्लस का साइन है तो ट्वेल्व और यहाँ पे plus five, twelve into one plus five लिख के दिखा रहा हूँ जिससे कि गड़बड़ ना हो, वरना हम डायरेक्टली करेंगे, आगे के स्टेप्स नहीं लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने करा, ये कितना आ गया seventeen, seventeen into two thirty four, thirty four plus twelve करेंगे तो फोर्टी सिक्स आएगा, forty six into one forty six, यहाँ पे माइनस का साइन है, forty six minus seventeen twenty nine, answer क्या आ जाएगा twenty nine by forty six. Question खत्म, ऑप्शन नंबर ये करेक्ट हो जाएगा। कर सकते हैं कम से कम टाइम में, बिल्कुल। चलें आगे, स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन दिखाया था वही करके दिखा दिया मैंने आपको बहुत कम टाइम में। अच्छा अब ये वाला क्वेश्चन आ जाए मेरे पास तो मैं कैसे करूँगा। अभी यहाँ पे अब तक जितने भी क्वेश्चन देखे थे ना हमने, क्या आप देख रहे थे ये वाला पार्ट वन, ये वाला part one, one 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 चल रहा था। अब क्या हो गया, यहाँ पे टू दे दिया, तो अब हमारी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी क्वेश्चन की। मैं आपको प्रेफर करूँगा अगर यहाँ पे आपको वन की जगह कुछ और मिल जाए ना बीच वाले में, तो बेसिक से करना, इस ट्रिक पे मत जाना, क्योंकि ट्रिक पे क्या होगा, यहाँ पे टू आप कहाँ रखोगे, इसमें आपको दिक्कत आएगी, एग्जाम टाइम में भूल जाओगे, यूज नहीं कर पाओगे। एग्जाम टाइम में हम बहुत लिमिटेड चीज़ें यूज़ कर पाते हैं, तो मैं आपको वही चीज़ें सिखाता हूँ जो एग्जाम टाइम में आप यूज़ कर पाओ, ठीक है। मैं इसे और कॉम्प्लेक्स बनाता हूँ इस तरीके को, तो कुछ फायदा नहीं है, फिर को तरीका बेकार हो जाएगा। और एग्जाम टाइम में अगर बीच में भी वैल्यू होगी ना तो ये लंबा नहीं खींचेंगे, तीन से चार टर्म के अंदर खत्म हो जाएगा, हम बेसिक से भी कर पाएंगे। लंबा जो खींचेगा, लंबे क्वेश्चन किस तरह के खींचते हैं, जैसे हमने ये वाला क्वेश्चन देखा था ना, ये अब इसे कितना भी लंबा खींच सकते हैं हम, अपना दस से पंद्रह सेकंड के अंदर, बीस सेकंड के अंदर आंसर निकाल लेंगे, चाहे कितना भी लंबा खींच लो। इसमें दस स्टेप्स बना लो, पंद्रह स्टेप्स बना लो, तब भी बहुत कम टाइम में आ जाएगा, ठीक है। इसमें दस से पंद्रह स्टेप बना लो, सारे माइनस का साइन आ जाएगा आंसर। प्लस माइनस है यहाँ पे, यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे भी वन है, कितना ही लंबा खींच लो, बहुत कम टाइम में आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाला हो गया, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इसमें बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, छः से सात टर्म से ज़्यादा नहीं खींचेंगे इसके अंदर। अगर हम ये वाला बात करेंगे, इस तरह के क्वेश्चन में तीन से चार टर्म, पाँच टर्म इतना खींचेंगे, इससे ज़्यादा खींचने के चांसेस बहुत कम है। तो हम इसे बेसिक से करेंगे, बेसिक वाला तरीका दोबारा रिवाइज कराता हूँ। मैंने कहा यहाँ पे वन प्लस है, तो मैंने लिखा वन प्लस और यहाँ पे वन है तो वन इंटू में समथिंग, या फिर कुछ लिखो ही मत, खत्म। फिर मैंने लिखा यहाँ पे वन प्लस है तो वन प्लस लिखा है। अब यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन बाय टू है तो मैंने लिखा टू इंटू, फिर मेरे पास वन माइनस है तो मैंने लिखा वन माइनस, और यहाँ पे one plus two by three है। इसे डायरेक्टली भी सोल्व कर सकते हो। One plus two by three कितना आ जाएगा, क्या मेरे पास फाइव बाई थ्री आ जाएगा। री इन्वर्स करके लिखूंगा, क्या मेरे पास ये थ्री बाई फाइव हो जाएगा। सोल्व करूंगा five minus three two by five आएगा, और यहाँ पे डायरेक्टली लिखेंगे हम क्या, फाइव बाई टू, ये टू बाई फाइव आया मेरे पास। अगर मैं इधर जाऊँगा यहाँ पे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये ये मेरे पास निकल के आएगा फाइव बाई टू, इन्वर्स करके लिखेंगे, टू से टू कैंसिल, और मेरे पास वन प्लस फाइव कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिक्स। और यहाँ पे अगर मेरे पास ये सिक्स आ गया तो वन प्लस सिक्स ये कितना हो जाएगा, सेवन। क्वेश्चन आ जाएगा, आंसर खत्म। क्लियर सभी लोगों को समझ आ गया ये वाला क्वेश्चन कि कैसे करा हमने।
तो आई होप आपको ये सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। बाकी इस तरह के सीक्वेंस में हमारे पास इस तरह का सीक्वेंस कई बार आता है, one plus two by one plus two by one plus, एक ही सीक्वेंस बार बार फॉलो हो रहा है। आपको बताना है इस पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। क्या इस पूरे एक्सप्रेशन को मैं एक्स मान लूँ? बिल्कुल मान सकता हूँ। अच्छा, अगर मुझे सोल्व करना है, मैंने कहा यहाँ से लेके पूरा का पूरा अगर एक्स है तो क्या ये अगर इन्फिनिटी तक जा रहा है, ये वाला पार्ट भी मेरा यहाँ से लेके यहाँ तक का एक्स ही होगा, this will also be x. बस अगर इतना आपको दिख गया ना, क्वेश्चन खत्म हो गया, सीक्वेंस में यही होता है। तो क्या मैं कह सकता हूँ ये मेरे पास x equals to one plus two upon में एक्स ही हो जाएगा, one plus two by one plus two by ये सारा एक्स ही तो है। सोल्व करेंगे, वैल्यू ऑप्शन में से रखेंगे, आंसर निकाल लेंगे। मैंने कहा एक्स की वैल्यू अगर मैं टू रख दूँ तो two equals to one plus two by two, ये हो जाएगा one plus two by two one, sorry one plus one, और ये आ जाएगा टू। क्या एल एच एस और आर एच एस इक्वल हो गए मेरे पास? बिल्कुल हो गए, वेरीफाई कर रहा है, ये मेरा आंसर हो जाएगा, खत्म, ये गलत नहीं हो सकता। अच्छा, अगर हम बात करें ऐसे ही मैं माइनस वन रखूंगा तो माइनस वन पे भी इक्वेशन होल्ड कर जाएगी। यहाँ पे आया माइनस वन, अगर एक्स की वैल्यू यहाँ पे माइनस वन रखी और मेरे पास यहाँ पे बनेगा वन प्लस टू अपॉन में माइनस वन, और ये कितना बन रहा है मेरे पास अगेन वन माइनस टू, और ये भी माइनस वन दे रहा है, तो ये भी होल्ड कर रहा है, ये भी मेरा आंसर हो सकता है। लेकिन मैं कहूँगा ये वाला आंसर क्यों नहीं होगा। क्या आपको दिख रहा है यहाँ पे वन प्लस सारी वैल्यूज प्लस में हो रही हैं, सब कुछ ऐड करते जा रहे हैं हम। अगर सारी की सारी वैल्यूज ऐड ही हो रही हैं तो हमारे पास नेगेटिव वैल्यू तो कोई यहाँ पे आ नहीं रही। अगर कोई नेगेटिव वैल्यू नहीं आ रही तो माइनस वन कैसे आंसर आएगा, तो ये गलत हो जाएगा, ये हमारा सही आंसर होगा, ये हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा, ठीक। अच्छा, दो वैल्यूज क्यों आ रही है यहाँ पे, दो वैल्यू पे क्यों सेटिस्फाई कर रहा है? क्योंकि हमारी इक्वेशन बनी थी x equals to one plus two by x. क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाएगा, x equals to x plus two by x लिखूंगा और मैं इसे लिखूंगा x square equals to x plus two. क्या यहाँ पे एक्स की मैक्सिमम पावर टू है, मतलब एक्स की दो वैल्यूज होंगी जिस पे इक्वेशन सेटिस्फाई करेगी, तो यहाँ पे दो वैल्यूज हमारे निकलेंगी। लेकिन हमने कहा कि ये पॉजिटिव आंसर होगा हमेशा, तो एक की वैल्यू टू ही होगी, एक की वैल्यू माइनस वन पॉसिबल नहीं है। ठीक ठीक, समझ आ गया सभी लोगों को इस तरह का क्वेश्चन कैसे करना है। और मेरे पास ये वाला क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे। क्वेश्चन में ये एक्सप्रेशन दे रखा है, X Y Z natural numbers कहे गए हैं, हमें रूट एक्स वाई जेड की वैल्यू बतानी है कि रूट एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या होगी। अच्छा, एक चीज़ बताओ मुझे, अगर मैं इस वाले पार्ट को लिखता हूँ और इसे सोल्व करता हूँ, मेरे पास है थ्री प्लस वन अपॉन में एक्स प्लस वन अपॉन में y plus one by Z, ये मुझे फोर्टी नाइन बाई फिफ्टीन के बराबर दे रखा है। क्या मैं इस वाले पार्ट को सोल्व कर पाऊंगा? इसे सोल्व करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर आएगा y z plus z divided by z होगा तो वो ऊपर चला जाएगा। क्या कुछ इस तरह की एक्सप्रेशन बनेगा? तीन वेरिएबल में एक वैल्यू बन जाएगी। क्या हम एक्स वाई जेड की वैल्यू कभी निकाल पाएंगे? नहीं, बहुत मुश्किल हो जाएगा। उसके लिए इस तरह के क्वेश्चन में बस ट्रिक यही होती है, हमें ये वाले पार्ट को स्प्लिट करना होता है। फोर्टी नाइन बाई फिफ्टीन है, फिफ्टीन से डिवाइड करूंगा मैं फोर्टी नाइन को तो मेरे पास क्या आएगा? क्या थ्री क्वोशेंट जाएगा मेरे पास फोर्टी फाइव, रिमाइंडर बचेगा चार। क्या मैं इसे लिख सकता हूँ तीन प्लस चार बाई पंद्रह? कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं। क्या तीन प्लस चार बाई पंद्रह फोर्टी नाइन बाई फिफ्टीन ही होता है? वो होता है। मैंने लिखा है इसे तीन प्लस चार बाई पंद्रह। अच्छा, चार बाई पंद्रह को क्या मैं लिख सकता हूँ एक बाई पंद्रह बाई चार? ये भी लिख सकता हूँ, मेरी मर्जी है या नहीं है।
क्यों मैंने ऐसे लिखा? क्योंकि जो फॉर्म दे रखी है ना three plus one by something दे रखा है, तो मैंने यहाँ पे वन बना दिया, फॉर्म में कन्वर्ट करना है बस इस वाली फॉर्म में, ठीक है। अच्छा ये फिफ्टीन बाई फोर है, इसे मैं काट के क्या लिख सकता हूँ? फिफ्टीन को फोर से भाग दूंगा फिफ्टीन को, तो ये क्या आ जाएगा क्वोशेंट तीन, बारह, रिमाइंडर बचेगा तीन। क्या मैं इसे यहाँ पे काट के ये लिख सकता हूँ three plus three by four, एक ही बात है, बिल्कुल एक ही बात है। तो आपने कहा सर इसकी जगह आपने लिख दिया, ये कोई दिक्कत नहीं, मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ। और यहाँ पे अगर ये थ्री बाई फोर है, मैं इसे वन कर सकता हूँ और इसे फोर बाई थ्री कर सकता हूँ, क्या एक ही बात है? अब भी एक ही बात है। अच्छा अगर अब मेरे पास यहाँ पे थ्री प्लस वन बाई कुछ फॉर्म बनी, फिर x plus one by something form बनी, तो यहाँ पे हम चल ही रहे हैं बिल्कुल सेम सीक्वेंस में। अब मुझे y plus one by z की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। क्या फोर बाई थ्री को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे फोर बाई थ्री, थ्री से डिवाइड करूँगा फोर को, बन जा जाएगा थ्री और रिमाइंडर क्या बचेगा वन। क्या मैं इसे फोर बाई थ्री को one plus one by three लिख सकता हूँ? लिख सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या करा, फोर बाई थ्री को भी लिख दिया, मिटा के लिखता हूँ यहाँ पे, ठीक है। इसे मैंने लिख दिया वन बाई थ्री, चलो प्लस वन ऐसे लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। कंपेयर कर सकते हैं क्या इससे अब मैं, क्या ये थ्री है, यहाँ पे थ्री है, क्या ये मेरे पास एक्स है, यहाँ पे थ्री है, क्या मैं कह सकता हूँ एक्स की वैल्यू थ्री हो जाएगी। क्या ये मेरे पास वाई है, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास क्या ये वन है, तो क्या मैं वाई की वैल्यू वन कह सकता हूँ। और ये मेरे पास वन बाई जेड है, क्या ये मेरे पास वन बाई थ्री है, तो जेड की वैल्यू मेरे पास थ्री हो जाएगी या नहीं हो जाएगी। एक्स वाई जेड की वैल्यू निकल गई, रूट एक्स वाई जेड की वैल्यू बतानी तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, root into three into one into three, और आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास थ्री। ठीक, ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों करेक्ट हो जाएंगे, दोनों थ्री हैं, सेम है गलती से। क्लियर है सभी लोगों को क्वेश्चन समझ आ गया? I hope आज का, आज की क्लास आपको पसंद आई होगी, बहुत कुछ आपने सीखा होगा। नेक्स्ट क्लास हमारी कल आ जाएगी जिसमें हम इस तरीके की और चीज़ें सीखेंगे, simplification में बोर्ड मास के कॉन्सेप्ट्स यूज करेंगे, ठीक है। इस तरह के बिल्कुल सिंपल एक्सप्रेशन भी लेंगे और बहुत मुश्किल मुश्किल एक्सप्रेशन भी हम सोल्व करने की कोशिश करेंगे। सबके आपको ट्रिक्स भी बताऊंगा कि किस तरह से हम सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टे ट्यून्ड एंड बाकी स्पेशल क्लासेस आप देख ही सकते हो Unacademy में मुझे फॉलो करके, ये सारी स्पेशल क्लासेस अवेलेबल है, इसमें बहुत कुछ सिखाया है आप लोगों को, कुछ चैप्टर्स पूरे पूरे भी कराए हैं, वहाँ से आप अपनी तैयारी कर सकते हो, बहुत कुछ सीख सकते हो। बाकी अनेक पूरा कोर्स चाहिए तो आपको Unacademy plus पे जाना पड़ेगा, R B ten code use करके आप पूरा कोर्स में एनरोल कर सकते हो। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे आपको पढ़ा रहे हैं, सभी सब्जेक्ट्स के सारे के सारे कोर्सेज एक ही प्लान के अंदर कवर है, including mock test series and other things. तो आप Unacademy plus का सब्सक्रिप्शन अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो बिल्कुल ले के अपनी तैयारी कर सकते हो। छः महीने वाला या बारह महीने वाला या चौबीस महीने वाला, अपने हिसाब से आप चूज कर सकते हो कि कौन से एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो और उसका एग्जाम कितने टाइम के बाद होगा। So that's it guys, bye bye, take care, जय हिंद।